नमस्कार दोस्तों, तो मैं आज आपके लिए एक नई गैम्बिट लेके आया हूँ और ये गैम्बिट बहुत ही अच्छी है। मतलब ये समझिए कि आप मतलब high rated player के साथ भी ये गैम्बिट खेल सकते हैं। मैंने लगभग 2000 ई एल ओ मतलब रेटिंग से ऊपर वालों को भी इस गैम्बिट से हारते हुए देखा है। तो ये काफ़ी अच्छी गैम्बिट है। आप तो शुरू करते हैं। स्टार्ट होगा ई फोर ई फाइव के साथ, जो हमारी नॉर्मल ओपनिंग होती है, किंग्स पॉन ओपनिंग। इसके बाद knight to F three, knight to F six, ठीक, bishop to C four and knight to C six. तो ये नॉर्मल इटालियन गेम हो गया, हम इटालियन ओपनिंग हो गई हमारे पास। तो अब हम यहाँ से उसकी शुरुआत करेंगे। हम सबसे पहले अपना पॉन बढ़ाएंगे डी फोर। तो यूजुअली क्या होता है, ये ई ई फाइल वाला पॉन हमारा डी फोर पॉन ले लेगा, तो हम इस पॉन को टेक बैक नहीं करेंगे। वैसे तो हम टेक बैक कर सकते हैं, फिर वो नाइट से नाइट मारेगा, हम आ, अपने क्वीन से मार सकते हैं, लेकिन हम टेक बैक नहीं करेंगे। यहीं से हमारे गैम्बिट की शुरुआत होगी। हम यहाँ से कास्टलिंग करेंगे। हमने कास्टलिंग कर दी, तो उसके बाद यह हमारा पॉन भी ले ले लेगा। तो यह हमारे दो पॉन चले गए हैं, यही हमारे। अब हम के क्या करेंगे, अपना नाइट निकालेंगे। तो देखिए हम एक और नाइट का सेक्रीफाइस करने वाले हैं। इसमें हम लगभग दो पॉन और एक नाइट का सेक्रीफाइस करेंगे। और ये हम क्यों कर रहे हैं, ताकि हमारी जो फाइल है डी फाइल और ई फाइल ये ओपन हो जाए। तो रैपिड डेवलपमेंट के लिए हम ये गैम्बिट इस्तेमाल करते हैं। तो अब क्या करें, अगर वो नाइट से हम टेक करता है, देखिए अगर वो नाइट से टेक करता है तो उसको कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, दो पॉन का ही फ़ायदा होगा। हम नाइट से वापस ले लेंगे, उसका पॉन आ जाए, पॉन को बाद में हम कैप्चर आराम से कर सकते हैं। तो नाइट से लेकर उसको फ़ायदा नहीं हो, अगर पॉन से मारता है तो उसको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। हमारे नाइट को भी मार दिया और उसको दो पॉन का ऑलरेडी फ़ायदा है, तो वो पॉन से मारेगा। तो ये हमारी गैम्बिट की शुरुआत है। अब देखिए यहाँ से बिल्कुल हम तैयार हैं उस गैम्बिट के लिए। इसको हम Nakhmanson Gambit बोलते हैं। तो हम क्या करेंगे, बिशप से सीधे नाइट किंग पे अटैक कर देंगे, तो किंग टेक करेगा। तो अब हम क्या करेंगे, देखो हमने एक और चीज़ का सेक्रीफाइस कर दिया, किसका, बिशप का। तो हमारी चार चीज़ का सेक्रीफाइस हो चुका है अभी तक। अब देखिए इस सेक्रीफाइस का क्या फ़ायदा होगा, हम सीधे चेक देंगे क्वीन से। अब क्वीन से चेक देंगे तो उसके बाद अब राजा के पास जाने के लिए तीन जगह हैं, कौन कौन सी, G six, E eight and F six. तो ये तीन जगह जा सकता है। तो मैं अभी दो ही वेरिएशन के बारे में बात करूँगा, वो है जी सिक्स और ई एट पे, क्योंकि ज़्यादातर प्लेयर होंगे वो कभी भी उस पर नहीं आएंगे, किस पे, एफ सिक्स पे, क्योंकि ये क्योंकि राजा को इतना आगे लाना काफ़ी उनके लिए सही नहीं रहेगा, या फिर वो पीछे वापस चले जाएंगे या फिर आगे आएंगे। तो हम सबसे पहले बात करते हैं नहीं, सबसे पहले हम बात करेंगे जी सिक्स की। देखिए अब जी सिक्स पे आ गया। अगर जी सिक्स पे राजा आता है तो आपके लिए गेम बहुत आसान हो जाए हो जाएगा, आप आसानी से चेकमेट कर सकते हैं। अब देखिए अब हमको क्या करना है, हमने इसका घोड़ा ले लिया, चेक हो गया। अब वो वापस तो जाएगा नहीं क्योंकि वही पोजीशन फिर से हो जाएगी। तो यहाँ से जाने के लिए उसके पास दो तरीके, या फिर एफ सिक्स में जा सकता है या फिर एच फाइव में जा सकता है। अगर वो एफ सिक्स में जाता है तो देखिए अगर एफ सिक्स में गया तो यहाँ से हम सीधे बिशप से चेक देंगे, क्योंकि अब वो टेक नहीं कर सकता क्योंकि वो नाइट से प्रोटेक्टेड है हमारा बिशप। तो अब उसको हटाना पड़ेगा और उसकी क्वीन चली जाएगी, तो ये उसके लिए बहुत ही बेकार हो जाएगा। तो अब उसके पास एक ऑप्शन है, कौन सा, एच फाइव का ऑप्शन है। देखिए अब वो एच फाइव में, अगर एच फाइव में जाता है, देखिए एच फाइव में गया, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हमको कुछ नहीं करना है, हमको सीधे चेक देना है अपने वजीर से। तो देखिए चेक है, अब उसका राजा कहीं भी नहीं जा सकता है सारे, क्योंकि जो ब्लैक वाले वो हैं वो बिशप से प्रोटेक्टेड हैं और बाकी सारा क्वीन और हमारे घोड़े से प्रोटेक्टेड है, तो वो कहीं नहीं जा सकता। उसके पास ए, एक ही ऑप्शन है, अपना क्वीन लाना। अब जैसे ही क्वीन लाएगा हम क्वीन से मार देंगे, चेकमेट हो जाएगा। तो देखिए ये गैम्बिट तो बहुत ही, मतलब अगर वो नीचे आता है इस वाले उस वेरिएशन में तो उसके लिए बहुत ही खतरा हो जाएगा। तो अब हम बात करते हैं अगर वो वापस जाता है, मतलब हमने जब चेक दिया अगर वो वापस जाता है, देखिए अगर वो ई एट में वापस जाता है तो अब यहाँ से बहुत सारी वेरिएशन है जो ब्लैक चल सकता है, बहुत ही सारी वेरिएशन। मैं आपको केवल मेन मेन वेरिएशन बताऊंगा जिसमें आप उसको चेकमेट कर सकते हैं या उसकी क्वीन ले सकते हैं, गेम जीत सकते हैं। तो सबसे पहली वेरिएशन है, सबसे पहले तो हम टेक नहीं करेंगे क्वीन से, हम अपना हाथी बाहर निकालेंगे ई फाइल में। तो देखिए अब ये पिन हो चुका है, घोड़ा कहीं भी नहीं जा सकता है। तो उसके बाद अब ब्लैक के पास चलने के लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं। सबसे पहले हम ऑप्शन की बात करते हैं कि अगर वो अगर वो अपना नाइट वापस ले जाता है अपने ई फाइल पे और हमको हमारे वजीर को मतलब हमारी क्वीन को टेक करने की कोशिश करता है, तो हम क्या करेंगे, आसानी से उसको टेक कर लेंगे अपने घोड़े से। अब वो पिन हो चुका है इसलिए हमारे उसको नहीं मार पाएगा। तो यहाँ से भी अब उसके पास दो ऑप्शन है। अब वो सोचेगा कि अगर हम अपने वजीर को वजीर बोले अपने बिशप को आगे ला दें, ऊँट को आगे ला, ला दें, तो ऊँट को अगर आगे ला, लाता है तो एच सिक्स चलेगा। एक्स सिक्स चलेगा तो उसके लिए और ज़्यादा खतरा हो जाएगा, क्योंकि एच सिक्स चलेगा तो देखिए चेक, और ये फिर नीचे आता है तो हम इसको टेक कर लेंगे, क्योंकि अब घोड़ा उसका पिन हो रखा है तो ये चेकमेट हो जाएगा। तो देख लीजिए इसके लिए तो बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाएगा। माना बात एक्स सिक्स नहीं चलता है।
अब वो चलता है सी सिक्स ताकि हमारा, हम अपना वो हटा दे। तो हम क्या करेंगे, चेक देंगे। और उसके बाद अगर इसने चेक को हटाने के लिए ये किया तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। देखिए हम इधर से आएंगे, ये देखिए अब अगर ये अपना ध्यान नहीं दिया और उसने अपना हाथी, अगर उसका हाथी है तो हम हाथी को भी वहाँ से टेक कर लेंगे, लेकिन हाथी इधर लाएगा तो उसके बाद हम अपना बिशप बाहर निकालेंगे। अब वो बिशप को मारने के लिए ये अपना पॉन नीचे लाएगा एच सिक्स। तो अब हम क्या करेंगे, पॉन से टेक कर देंगे और ये थोड़ी मेट इन मेट इन टेन हो जाता है इसमें आराम से, ये इंजन ने भी बताया था। तो आप आराम से इस सीक्वेंस के साथ मेट कर सकते हैं। ये देखिए आप मेट कर दिए, कोई भी दिक्कत नहीं, या फिर उसको अपनी क्वीन देनी पड़ेगी या फिर मेट होके रहेगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आप अच्छा खेलते हैं तो आप आसानी से मेट कर सकते हैं इस फॉलोइंग सीक्वेंस के साथ। तो ये तो बात थी इसकी। अब बात करते हैं कि अगर वो अपना घोड़ा नहीं चले तो अपना क्या चले, एच सिक्स चले। वो बोले कि मैं पहले ही बिशप को आगे नहीं आने दूंगा, तो हम क्या करेंगे, पहले तो टेक कर लेंगे उसका घोड़ा, ये चेक हो जाएगा, फिर वो अपने घोड़े से वो वापस लेगा, फिर हम चेक करेंगे, चेक करेंगे, देखो मे, मेट हो जाएगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम फिर से वापस आते हैं और अगर उसने अपने क्वीन से चाहा कि क्वीन से मैं अपना राजा प्रोटेक्ट करूँगा, तो हम सीधे इसको मार मार देंगे, तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, घोड़ा बीच में आएगा, तो क्वीन भी पिन हो चुकी है, तो उसको क्वीन टेक करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होगा। तो ये अनदर ऑप्शन था। और एक और इसमें वेरिएशन हो सकती है कि अगर वो बिशप से अपना प्रोटेक्ट करें, अगर बिशप से प्रोटेक्ट करता है तो हम क्या करेंगे, पहले तो टेक करेंगे ताकि बिशप कहीं ना भाग पाए। अब वो पिन हो चुका है तो अब हम क्या करेंगे, वो अब अपना, अब वो सोचेगा कि हम अपना बिशप आगे नहीं निकालेंगे। अगर वो बिशप आगे निकालेंगे तो अपना ये पहले एच सिक्स बढ़ा देगा ताकि हम बिशप ना लगे, तो हमको कोई टेंशन नहीं लिया, हमको सीधे उस एच सिक्स पे ही कब्जा कर देना है। अब देखिए यहाँ से उसके पास दो ऑप्शन है, या फिर वो पॉन से मारे अपना, या फिर वो किससे मारे, अपने हाथी से मारे। अब देखिए अगर वो अपने हाथी से मारता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, सीधे चेकमेट हो जाएगा, बहुत ही ईजी है। लेकिन अगर वो अपने उससे नहीं मारता है, अगर वो पॉन से मारता है, देखिए पॉन से मारा तो कोई दिक्कत की बात नहीं, हम सीधे चेक देंगे, इसको इधर आना ही पड़ेगा, फिर हम यहाँ से चेक देंगे अपने हाथी से। तो अब वो उसको रोकने के लिए इसको बढ़ाने पड़ेगा वरना चेकमेट हो जाएगा। अब हम अपना वजीर आगे निकालेंगे, तो अब इसके पास दो ऑप्शन है यहाँ से बचने के लिए, या फिर वो अपना घोड़ा निकालेगा ताकि हमारे उस पर हमारे वजीर को मार सके, तो हम सीधे हाथी से टेक कर लेंगे और ये चेकमेट हो जाएगा। लेकिन अगर वो अपना वो नहीं निकालता है, क्या अब अब पॉन से मारने की कोशिश करता है, बोलेगा कि चलो हम इसको मेट इन वन कर दूंगा अगले मूव में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए हम सीधे बिशप को टेक कर लेंगे, चेक हो जाएगा, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है लेने के अलावा, और उसकी क्वीन चली जाएगी। अगर वो आप टेक करता भी है तो आप सीधे टेक होने नहीं देना। मतलब अगर वो सीधे ई फाइल में आता है, इसका किंग ई फाइल में आता है चेक करते करते, तो आपको जो अपना हाथी है वो ई फाइल में ला देंगे, ई फाइल में ला ला देंगे तो आप आसानी से गेम जीत सकते हैं। आप पे काफ़ी अच्छा एडवांटेज हो जाएगा, आपकी क्वीन जिंदा है। देखिए उसका हाथी, सबसे बड़ी बात इस गैम्बिट की ये बात है कि जो उसके क्वीन साइड के वो हैं, बिशप है, हाथी है, ये कभी बाहर निकल ही नहीं पाए और इनका कोई यूज़ ही नहीं हुआ, जबकि हमारे सारे के सारे सब यू यूज़ हो गए। और इसमें बहुत सारी वेरिएशन हो सकती है, तो इस बहुत सारी मतलब कि आप इसमें काफ़ी रिस्की है, लेकिन अगर आप इसको अच्छे से खेलें या थोड़ी प्रैक्टिस कर लें तो आप आसानी से बड़े से बड़े प्लेयर को इसमें हरा सकते हो, क्योंकि ये गैम्बिट आता ही सामने वाला जो ब्लैक वाला होता है वो काफ़ी मतलब पहली बार देखता है ये गैम्बिट तो थोड़ा वैसा हो जाता है। तो धन्यवाद, अगर आपको ये गैम्बिट पसंद आई हो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।